हालो दोस्तों कैसे हो आप सब मेरा नाम है निशांतरोईला और आप देख रहे हैं आयन डेविल्स दोस्तों अक्टूबर का महीना जा चुका है नॉवंबर के भी लगबग 10 दिन जा चुके हैं और अक्टूबर का महीना सबको पता है फेस्टिवल सीजन रहा है इंडिया में और फेस्टिवल सीजन में सबसे ज़्यादा जो बिक्ती है वो अगर बात की जाए तो दोस्तों गाडियो में मैं आज आपको इस वीडियो में बताओंगा टोप 10 SUV गाडिया जी हाँ दोस्तों मैं SUV गाडिया की बात कर रहा हूँ टोप 10 SUV गाडिया ऐसी कौन सी है जो पहिंद्रा के तरब से आने वाली XUV7OO, अब XUV7OO की बात की जाए, अक्टूबर 2022 की तो टोटल गाडिया भी की है, 5815 यूनिट्स, अगर पिछले साल से कंपेर किया जाए, अक्टूबर 2021 से कंपेर किया जाए, तो क्टूबर 2021 में मिली थी 3407 यूनिट्स, लगबग लगब 208 गाडियों का डिफरेंस इसके अंदर आता है, जो यह डिफरेंस लाके जो XUV700 है, वो दस्वे नंबर पे अपने जगाए बनाती है, साथे साथ दोस्तों मैं कुछ ऐसा भी बता दूँ कि आपको इसमें कुछ गाड़िया ऐसी भी है, जो कि पिछले साल मतलब इस लिष् की है, नोवे नंबर के अगर बात के जाए तो दोस्तों नोवे नंबर पे भी महिंदरा के तरफ से याने वाली गाड़ी आती है, XUV300, इसकी अगर टोटल फिगर्स की बात की जाए तो दोस्तों 6,282 यूनिट्स महिंदरा ने XUV300 की बेची है, अक्टूबर 2022 के महिने में अक्टूबर 2021 से अगर इसको कंपेर किया जाए तो 42,303 यूनिट्स महिंदरा ने बेची थी, अक्टूबर 2021 में तो मोटा मोटा 2,089 गाडिया का फरक इसके अंदर आ जाता है, और इसी के साथ दोस्तों अगर मार्किट शेर की बात की जाए तो मार्किट शेर में ये गाड स्कोर्प्यो अब ये जो फिगर है दोस्तों स्कोर्प्यो और स्कोर्प्यो क्लासिक दोनों की स्कोर्प्यो एन और स्कोर्प्यो क्लासिक दोनों की है, इसकी अगर यूनिट्स की बात के जाए तो 7,438 यूनिट्स अक्टूबर 2022 के महिने में महिंदरा ने बेची है, पिछल अगली SUV गाड़ी की बात की जाए दोस्तों नंबर 7 पे आती है किया की तरफ से आने वाली SONET गाड़ी अब SONET जो है दोस्तों किया ने 7,614 यूनिट्स बेची हैं अगर इसका कंपेर के आजाए अक्टूबर 2021 है तो अक्टूबर 2021 में 5,443 यूनिट्स गाड़ी की आने बे Grand Vitara अब Grand Vitara दोस्तों जब से लोंच हुई है इसको काफी अच्छा बूश्ट मिला है अच्छी बुकिंग्स मिली है तो अक्टूबर 2022 की बात की जाए तो मारुति ने करीब करीब Grand Vitara की बेची है 8,52 यूनिट्स पिछले साल से इसका कंपेर नहीं हो सकता दोस्तों क्योंकि इसी साल गाड़ी आई है तो करीब करीब और 8,52 यूनिट्स के साथ इसने करीब करीब 8,93 परसंटेज मार्किट शेर कवर किया है तो काफी अच्छी बात है मारुति के लिए अगली गाड़ी की बात किजा दोस्तों अगली गाड़ी आती है पाच्वे नंबर पे हुण्ड का विका है वेन्यू पहली के मुकाबले काफी अच्छे लुक में अब आ रही है अक्टूबर 2021 की बात की जाए तो दोस्तों जो की वेन्यू की जो सेल्स है अक्टूबर 2021 में 10,554 ती जो की करीब करीब 979 गाड़ियां कम है इस साल पता नहीं क्यों लुक्स अच्छा है अगली गाड़ी की बात की जाए तो दोस्तों अगली गाड़ी है चोथे नंबर पे किया के तरफ से आने वाली सेल्टोस गाड़ी सेल्टोस में अगर बात की जाए दोस्तों अक्टूबर 2022 की तो 9,770 यूनिट किया ने बेची है अगर इसका कंपेर किया जाए पिछले साल से एक्टूबर 2021 से तो करीब 10488 गाडिया किया ने बेची थी तो 711 यूनिट का डिफरेंस यहां पे भी आ रहा है ये यूनिट ये जो डिफरेंस है 711 गाडियों का डिफरेंस है जो 711 कम गाडिया भी की है ये शाहिद हो सकता है कि किया कि सेल्टोस का फेसलिफ्ट वर्जन आने वाला है इस वजएसे भी हो बाकी काफी 9777 गाडिया भी काफी ठीक ठाक अमाउंट है गाड़ी का और इसी के साथ ये गाड़ी 10.85% मार्केट शेर कवर कर लेती है अगली गाड़ी की बात की जाए दो दोस्तों अगली जो गाड़ी है तीसरे नंबर पे जो आती है व अक्टूबर 2022 के महिने में मारुती ने बेची है अगर इसका कंपेर किया जाए अक्टूबर 2021 से तो ये फिगर निकल के आती है दोस्तों 8,032 गाड़िया एक जार नो सो नो गाड़िया यानि 1909 गाड़ियों का डिफरेंस यहां आता है 1909 गाड़िया ज्यादा भी की है इस साल अक्टूबर 2022 के महिने में अगली गाड़ि की बात कि जा दोस्तों दूसरे नमबर पे आती है हिंडे की तरफ से आने वाली करेटटा गाड़िया अब करेटा की दोस्तों फिगर्स हमेशा ही अच्छी होती है अक्टूबर 2022 के महिने में करेटटा भी की है 11,88 Gordon और अब 11,880 यूनिट्स के साथ अगर पिछले साल की बात की जाए तो दोस्तों पिछले साल अक्टूबर 2021 में हुन्डई ने बेची थी 6,455 यूनिट्स करीब करीब 5425 गाड़ियों का डिफरेंस यहां आता है जो कि अपने आप में काफी बड़ा है और अगर मार्केट शेर की 4.18 का जो है डिफरेंस यहां आता है मार्केट शेर 13 परसेंट के करीब मार्केट शेर Haniट की क करेटा के पास है इंडियन मार्केट में नम्बर वन की बात की जाया दूस्तो नम्बर वन पर आती है टाटा की तरफ से आने वाली नैकसोन गाड़ी अब नैकसोन जो है दूस् 1767 युनिट्स गाडियां टाटा ने बेची है नेक्सोन की ये सभी वेरियंट्स को मिला के है पिछले साल से अगर कमपेर के जाए तो पिछले साल इन्होंने गाडी बेची थी 10,096 गाडियां जो कि अगर इस साल से कमपेर के जाए तो 3,671 गाडियों का डिफ्रेंस निकल के आता है और यहीं इसी के साथ 15.27% मार्किट शेर यह कवर करती है तो बदाई हो टाटा वालों को बदाई हो टाटा को तो यह थी कुछ दोस्तों इंडिया के अंदर अक्टूबर 2022 के अंदर बिखने वाली टोप 10 SUV गाडियां आप मेरे चैनल पे दोस्तों अकर नए हो तो च